अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. आज हम बनाने जा रहे हैं वाइट वाले मटर से kofta, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट है। एक बार आप ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को। देखिए ये मटन को भी फील करेगा, इतना अच्छा है। मैंने दो सौ ग्राम मटर लिया है, उसको भिगा के रख दिया है मैंने पाँच से छः घंटा। अब इसको हम मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैंने ग्राइंड कर लिया है, ज़्यादा बारीक नहीं किया है और ज़्यादा मोटा भी नहीं है, एकदम मीडियम साइज़ ग्राइंड करना है।
पानी डालकर बिल्कुल भी नहीं पीसना है इसको। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। Half tablespoon turmeric powder, one tablespoon red chilli powder, half tablespoon ज़ीरा और काली मिर्च, नमक स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पे चावल का आटा लिया है दो से तीन चम्मच, आधा नींबू लिया है मैंने यहाँ पर, chilli flakes one tablespoon, कोतमीर one table spoon. इन सबको अच्छे से मिक्स करना है। देखिए इसी तरीके से गोल गोल बना के।
इसी तरीके से kofta का शेप देना है। देखिए मैंने सब बना लिया है। अब इसके लिए मसाला हम रेडी करेंगे। मैंने एक कांदा लिया चॉप करके, छः से सात लहसुन की कलियां हैं और तीन हरी मिर्च है। और इसी में हम टमाटर ग्राइंड कर लेंगे। एक टमाटर लिया है मैंने छोटे से। इन सबको अच्छे से पीस लेना है। और मैंने यहाँ पे पैन गरम कर दिया है। और इस पैन में इससे दो चम्मच मैंने ऑयल डाला है और सब इसमें एक एक करके कोफ्ते को फ्राई कर लेना है। मटन के कोफ्ते को फ्राई नहीं करते, इस कोफ्ते को इसलिए फ्राई करते ताकि ये मटर का है, इसलिए स्वादिष्ट बनता है। इसी से फ्राई करने से ज़्यादा इसमें टेस्टी आता है और ताकि मटर कच्चा ना रहे।
इसी तरीके से सबको घुमा घुमा के फ्राई करना है अच्छे से, जब तक अंदर तक का पक ना जाए। इसको स्लो आंच पे फ्राई करना है ताकि अंदर तक का भी उस पकाना है उसको।
बिल्कुल ये kofta कहीं से टूटा नहीं, फटा नहीं है, एकदम गोल गोल अच्छे से बन के रेडी है। चावल का आटा इसीलिए ऐड करते हैं ताकि फटे नहीं।
इसको मीडियम फ्लेम पे पकाना है ताकि अंदर तक का कच्चा ना रहे, अच्छे से पक जाए अंदर तक का। अब हम इसे निकालेंगे। देखिए कितना अच्छा लाल हुआ है। अब इसी तेल में, गरम है तेल, उसी में हम खड़ा मसाला डालेंगे। मैंने ये दो तेज़ पत्ता, एक बड़ी इलायची, छोटी इलायची, दो लौंग और ज़ीरा। देखिए शॉर्ट ही हो चुका है। अब इसमें हम मसाला ऐड करेंगे। सभी मसाला को ऐड कर लेंगे। थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सर धो के अच्छे से इसी में डालेंगे। वन टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च है, half table spoon turmeric powder, दो टेबल स्पून है धनिया पाउडर, हाफ टेबल स्पून जीरा और काली मिर्च, नमक स्वाद अनुसार। इन सबको अच्छे से चलाना है। इसको एक मिनट दो मिनट के लिए हाई फ्लेम पे भुनने के लिए डाल देंगे। देखिए अभी भी इसमें पानी है, इसको अच्छे से पानी सुखाना है। वापस से इसको हम ढक देंगे। देखिए अब पानी सूख चुका है। अब इसमें हम सौ ग्राम दही ऐड करेंगे। खट्टी दही नहीं है इसलिए मैंने सौ ग्राम लिया है। अगर खट्टी दही है तो आप पचास ग्राम लीजिएगा। अब इन सबको अच्छे से भुनना है। देखिए दही में पानी रिलीज़ होता है, उसमें ही अच्छे से भूनना है उसको। जब मसाला भुना जाए तो इस तरीके से कढ़ाई साफ़ करके पानी को ऐड कर दे। आधा गिलास मैंने यहाँ पे पानी ऐड कर रही हूँ। अब इसमें हम कोफ्ते डालेंगे।
अब इन सबको अच्छे से चला के हाई फ्लेम पे दो मिनट के लिए पकाएंगे इसको। देखिए इतनी अच्छी खुशबू आ रही है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। और नए हो तो बेल आइकन दबाना ना भूलें। देखिए भुना गया है अब अच्छे से। इसको एक बार चेक कर लूँगी कि नीचे से जला तो नहीं है। दो सौ ग्राम मटर से पूरे परिवार का सालन बनाएं। अब इसको हम ढक के रख देंगे ठंडा होने के लिए। देखिए ठंडा हो चुका है। इस रेसिपी को एक बार ट्राई कर।